हेलो एवरीवन स्वागत है आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWD जॉप में डिपार्टमेंट फॉर दा वेलफियर ओफ सी, स्ट, ओबीसियन माईनोरिटी की तरफ से जो है राजकी ये उच्चतर मादमिक आवास्य विध्याले फुली रेजिदेंशिल स्कूल है जहां से स्विक्षक भरती का एडवर्टीजमेंट आया है जिसमें टीचिंग की भी पोस्ट है और नौन टीचिंग पोस्ट भी निकाली गई है आविधन के लिए कोई भी पीस नहीं लग रही है ओनलाइन और ओफलाइन मोड दोनों में ही जो है आप लोग आविधन कर सकते हैं पूरे भारत के किसी भी राजे के कैंडिडेट अगर सबजेक्ट है क्वालिफिकेशन है तो बिल्कुल आविधन करें तो चलिए देख लेते हैं लास्ट डेट जो है वो क्या रहने वाली है online mode में कैसे आविदन करना होगा और offline में कैसे आविदन करना रहेगा सबसे पहले जो है main website पर ही देख लेंगे newspaper में भी advertisement डाला गया था advertisement print जो है अब main website पर भी आ गई है Kaling Institute of Social Science दिली राजकी ये उच्चतर माधमिक आवासिय विध्याले तो ये पूरा जो है advertisement पहले newspaper में आया था No March को उसकी बाद अभी जो है आपको main website पर मिल जाएगा तो चलिए सबसे पहले जो है देख लेते हैं कौन-कौन से subject की जो है यहां से vacancy आई है Principal की post है Vice Principal की है vacancy PZT में English, Hindi, Maths, Physics, Chemistry, Commerce, Economics, History, Political Science and Physical Education teacher, Painting and IT teachers की vacancy है Trained graduate teachers के लिए English, Social Science, Maths, Natural Science, Hindi, Sanskrit and Urdu की vacancy है Primary teacher यह Assistant teacher general की vacancy है Music and Dance teacher की vacancy है उसके बाद जो है Drawing teacher की vacancy है Computer teacher की special educator की vacancy है Non-teaching staff में जो है nurse है Accountant है Physical Education teacher है Lab assistant, clerk Hostel warden MTS तो यह जो है vacancy है जिसमें teaching staff के लिए Qualification क्या मांगी गई है उसे हम देख लेते है तो यहां पर लिखा है Post No.1 and 2 1 and 2 में Principal and Vice Principal है और Post No.3 में है PZT teachers तो Post No.1 and 2 के लिए इन्होंने Master Degree के साथ में B.Ed Minimum 5 Year का PZT या फिर 10 साल का TZT में या फिर 5 साल का Admin में आपने अनुभव गेन किया है तो आप यहां पर बिलकुल Apply कर सकते हैं Proficency English and Hindi दोनों रहेगा Post No.3 पZT के लिए था तो यहां पर Post Graduation के साथ में B.Ed और 3 साल का नुभव PZT या 5 साल का नुभव TZT टीचर्स में आपने गेन किया हो कहीं पर भी पहले पढ़ाया हो 4th No.4 पर जिसमें C.T.E.T. जो है कहा है नौने साथ में B.Ed और 3 साल का Teaching Experience Post No.4 किसका है? TGT टीचर्स का है Train to Graduate Teachers का है उसके बाद Post No.5 पर जिसमें D.I.T. या J.B.T. वाले बिलकुल अपलाए कर सकते हैं Post No.5 में PRT Assistant Teacher की Vacancy है Next यहां पर Music and Dance Teacher Post No.6 में हैं तो यहां पर Degree मांगा गया है और 3 साल का अनुभव अभी आप देखें कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपने C.B.S.C. Board में पढ़ाया है या किसी और Board में पढ़ाया है ऐसा कुछ अनुभव नहीं मांग रहे हैं बस केवल अनुभव मांग रहे हैं ठीक है कहीं पर भी आपने किसी भी पब्लिक स्कूल में पढ़ाया है तो आप यहां पर अपलाए कर सकते हैं उसके बाद जो है नॉन टीचिंग स्टाफ की वेकेंसी है तो उसे आप देख लें नेक्स्ट जो है यहां ड्राइंग टीचर और फिजिकल एजूकेशन टीचर की जो वेकेंसी है तो उसमें वीपीएड मांग रहे हैं या एमपीएड मांग रहे हैं जो की पोस्ट नंबर फोर्टीन में आप देख सकते हैं इसमें कोई अनुभव नहीं मांग रहे हैं बाकी जो non-teaching staff की vacancy है वो भी आप देख सकते हैं, hostel warden के लिए अगर कोई भी apply करना चाहेंगे, तो graduation किसी भी stream से आपने किया है, arts, commerce, science से, लेकिन दो साल का जो है यहाँ पर boarding school या फिर किसी hostel में जो है warden में आपने काम किया हो, female candidate को ही preference यह लोग देंगे, तो vacancy जो है, Culling Institute of Social Sciences, Delhi, राजगी यह उच्चितर मादमिक आवासिय विध्याले, तो यह fully residential school है, विल्कुल आवास की सुविधा जो है, salary के साथ में teachers को provide होगी, अब देख लेते हैं कैसे apply करना है, तो मैंने आपको बताया कि online, offline, दोनों ही mode में आप लोग apply कर सकते हैं, अगर offline mode में आप apply करना चाते हैं, तो 9 मार्च का यह विध्यापन newspaper में publish हुआ है, यह लिखा है, दस दिन के अंदर ही जब विध्यापन जारी हुआ है, उसके 10 दिन के अंदर, यानि 9 के बाद आप लोग 19 मार्च तक apply कर सकते हैं, address यह यहाँ पर आपको मिल जाएगा, Government of NCT of Delhi, Department for the Welfare of SCST OBC Minority, B Block, Vikas Bhavan, IP State, New Delhi, तो यहाँ New Delhi में ही जो है, आप लोगों को teaching करनी होगी, अगर आपका selection यहाँ हो जाता है, अब देख लेते हैं, online जो है, आप लोगों कैसे apply करेंगे, तो सबसे पहले जो आप लोगों को main website पर आना है, school की, उसके बाद latest update, आपको home page पर ही दिखाई देगा, apply for various tenders, apply for various post in school, तो यहाँ second number पर जो है, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे, अगर आप online apply करना चाहते हैं, advertisement in print media, तो यहाँ पर आप लोगों को पूरा विज्यापन द इस पर क्लिक करके, और यहाँ पर आपको Google form मिल जाएगा, link दिया हुआ है, इस तरीके से Google form होगा, तो जो भी candidate apply करना चाहेंगे, बिल्कुल समय से पहले apply कर दें, अभी इस school में admission भी start है, तो आवास यह विध्यालय है, और भी जैसे ही vacancy जारी होती है, किसी भी state की, क्या पंजारी होंगे, बिल्कुल समय से पहले आप लोगों को सूचित किया जाएगा, मिलेंगे next video में, thank you